रोज़ रोज़ एक ही जैसा काम करके हम बोर हो जाते हैं। इन्हें हम tips के थ्रू करें तो हमारा काम भी आसान हो जाए और हमारे समय की भी बचत हो। Hi everyone, welcome back to my channel. उम्मीद करती हूँ रोज़ की तरह आप सभी अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज आपके लिए बहुत ही यूज़फुल tips and tricks लेकर आई हूँ। देर न करते हुए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। पहला जो मेरा टिप है कि हमें इस तरह की जो बोतल होती है ले लेनी है, छोटी डिब्बी ले लेनी है। तो आप ट्यूबिक की डिब्बी या फिर कोई भी डिब्बी ले लो, उसके बीच सेंटर में हमें होल कर देना है। तो इस तरह से हमारी जो खाली डिब्बी पड़ी रहती है, हम बेकार समझकर फेंक देते हैं, तो इसका काफ़ी अच्छा यूज़ होने वाला है। क्या करना है, हमें एक ले लेना है शॉर्पनर। तो बच्चे जो होते हैं बेड पे या फिर टेबल पे या कहीं पे भी बैठ के जब स्कूल का वर्क वगैरह करते हैं तो शॉर्पनर जो होता है यूज़ में लेते हैं। तो क्या होता है, शॉर्पनर यूज़ लेने के बाद पेंसिल वगैरह छीलने के बाद तो वो जगह जगह में कचरा वगैरह डालने की दिक्कत हो जाती है। तो क्या करना है आपको, इस तरह से एक खाली कोई सी भी डिब्बी ले लें, उसके ऊपर इस तरह से होल कर लें और शॉर्पनर को उस पर ऊपर लगाने के लिए हमें फेविक्विक जो है, हल्की सी फेविक्विक आप इसके गोल इस तरह से राउंड में लगा दें। इससे क्या होगा कि शॉर्पनर है अच्छी तरह से चिपक जाएगा। तो पाँच या दस मिनट इसे चिपकने में लग जाएंगे। तो मैंने फेविक्विक अच्छी तरह लगा दी है। अब खाली डिब्बी जो है इसको हम अच्छी तरह से बंद कर देंगे। तो जब भी बच्चे स्कूल का होमवर्क वगैरह करेंगे तो इस तरह से अपने पेंसिल को शार्प कर लेंगे, छील लेंगे। इससे क्या होगा, बेड पे या फिर कहीं भी काम करेंगे कचरा वगैरह बिल्कुल भी नहीं पड़ेगा। तो बड़े भी जो होते हैं बच्चे क्राफ्ट वगैरह का काम करते हैं तो पेंसिल वगैरह का यूज़ करते हैं, तो बार बार क्या होता है शॉर्पनर का यूज़ करते हैं। तो इस तरह से डिब्बी जो होगी, डिब्बी में इस तरह से सारा कचरा आ जाएगा। और जब ये डिब्बी भर जाए तो आप महीने में एक बार इसको फेंक सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इस तरह से बेकार डिब्बी का भी यूज़ हो जाएगा और बच्चे जो हैं वो भी इस तरह से जो शॉर्पनर जो है यूज़ में लेकर और पेंसिल का कचरा जो है एक ही जगह पे इस तरह से रह जाएगा। और जब ये डिब्बी भर जाए तो इसे आप बाहर, इसको कचरा बाहर फेंक कर वापस इस डिब्बी का यूज़ में ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये छोटा सा आइडिया है लेकिन काफ़ी कमाल का आइडिया है। तो नेक्स्ट जो मेरा टिप है, तो चार्जर होता है, हम सबके घर में अवेलेबल रहता है। चार्जर हम फ़ोन वगैरह चार्ज करते हैं। जब इसकी जो होती है ये लीड होती है बार बार ख़राब हो जाती है। क्या होता है, हम मार्केट जाते हैं इसकी लीड चेंज करवाने के लिए, लेकिन जो कई चार्जर होते हैं उसकी लीड काफ़ी कॉस्टली होती है। तो इसके लिए क्या करना है आपको, इस लीड को बिल्कुल ठीक रखने के लिए, काफ़ी साल तक ठीक रखने के लिए आपको ले लेना है एक छोटा सा ढक्कन। तो बोतल का ढक्कन है जो मैंने ले लिया है और इस बोतल के ढक्कन को हमें इस तरह से होल कर देना है, साइड में कट कर लगा देना है और पिछली साइड इसे कट लगा देना है। तो फ्रेंड देखिए, मैंने इस तरह से पिछली साइड है इस तरह से कट लगा दिया है और जो सामने वाली साइड है हमें इस तरह से कट लगा देना है। तो चार्जर है उसका इस तरह से पिन इसके अंदर डालकर और आप फ़ोन को चार्ज कर सकते हैं। तो बिल्कुल भी ये चार्जर की जो लीड है बिल्कुल भी नहीं घूमेगी और ऐसे सीधी की सीधी रहेगी और चार्जर जो है बिल्कुल भी काफ़ी टाइम तक ख़राब नहीं होगा। तो एक ढक्कन की मदद से ही आप इस तरह से चार्जर को ठीक रख सकते हैं। तो फ्रेंड देखिए चार्जर जो है अब इसके अंदर आप अपना फ़ोन वगैरह है लगा सकते हैं और जो ये चार्जर की जो लीड है एकदम से सीधी रहेगी, बिल्कुल भी नहीं मुड़ेगी। तो फ्रेंड्स आई होप आपको मेरा ये वाला टिप भी काफ़ी पसंद आया होगा। इस तरह से छोटे छोटे tips हम यूज़ करके हम अपने घर की चीज़ों को बिल्कुल अच्छी तरह से सेफ़ रख सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये देखिए इस तरह से ढक्कन में आपको चार्जर की ये लीड है लगा देनी है। अगला tips जो मेरा है कि जब भी हम इस तरह से कान के इयरिंग्स वगैरह पहनते हैं तो कई जो इयरिंग्स होते हैं कान में दर्द करने लग जाते हैं। आर्टिफिशियल वगैरह भी जो होते हैं इयरिंग्स वो भी क्या होते हैं कान में काफ़ी दर्द करने लग जाते हैं जो हम पहन ही नहीं सकते हैं। तो कान में दर्द न करें इसके लिए आपको ले लेना है एक लहसुन। एक लहसुन को इस तरह से आपको जब भी कान में इस तरह से इयरिंग या हैवी हैवी जो इयरिंग्स वगैरह पहने उसमें भी यही दिक्कत आती है। जब हैवी इयरिंग्स हम पहन लेते हैं तो हमारे कान में काफ़ी दर्द होने लग जाता है। तो इस तरह से आप लहसुन में इयरिंग्स को लगाकर एक दो बार इस तरह से कर लेंगे तो क्या होगा कि जो इसमें जो लहसुन का रस होगा इस इयरिंग के पीछे इस तरह से डंडी में लग जाएगा और बिल्कुल भी आपके कानों में बिल्कुल भी दर्द नहीं होगा। और कान में जितने भी आप बड़े बड़े इयरिंग्स वगैरह भी पहन सकते हैं, लेकिन लहसुन की इस तरह से कली के अंदर इस तरह से आपको इसकी डंडी जो होती है इयरिंग्स की इस तरह से एक दो बार इस तरह से कर लेंगे तो कान में बिल्कुल भी दर्द नहीं होगा। तो फ्रेंड ये भी टिप काफ़ी कमाल का टिप है। आई होप आपको मेरा ये वाला टिप भी काफ़ी पसंद आया होगा और इस tips को ज़रूर ट्राई करेंगे जब भी कान में आप इयरिंग्स वगैरह पहनेंगे या आर्टिफिशियल इयरिंग्स में भी क्या होता है ये दिक्कत आती है, कान में काफ़ी दर्द होने लग जाता है। तो इस तरह से आप लहसुन की कली से कान में ये दर्द बिल्कुल ठीक सक, कर सकते हैं। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट टिप की तरफ। नेक्स्ट जो मेरा टिप है कि कढ़ाई होती है, कढ़ाई में क्या होता है जब हम खाना बनाते हैं, सब्जी वगैरह बनाते हैं तो कभी-कभी क्या दिक्कत आती है, इसके जो पिछला हिस्सा होता है गैस ख़त्म होने के कारण कार्बन आ जाता है, काली हो जाती है पिछला हिस्सा और क्या होता है हमें काफ़ी रगड़ना पड़ता है, साफ़ ही नहीं हो पाता है। इसके लिए हमें ले लेनी है एक छन्नी। छन्नी के अंदर हमें एक स्पून, हाफ स्पून तो हमें सोडा डाल देना है और एक स्पून हमें डाल देना है नमक। तो थोड़ा सा मैंने सोडा डाल दिया है और एक स्पून मैंने इसमें नमक डाल दिया है। छन्नी की मदद से पहले इसमें हमने थोड़ा सा पानी लगा दिया था, कढ़ाई जो है थी इसके ऊपर मैंने पानी की छींटें लगा दी थी। उसके बाद हमें छन्नी के अंदर सोडा और नमक डालकर इस तरह से छन्नी में लगा देना है। तो पानी लगाने से क्या होगा, जो सोडा और जो नमक होगा इसमें अच्छी तरह से चिपक जाएगा। और देखिए दो मिनट में ही अच्छी तरह चिपक जाता है। और जब भी खाना बनाएं तो आप इस तरह से कढ़ाई में सब्ज़ी वगैरह बना लें। इससे क्या होगा, जब भी आपका गैस वगैरह होता है ख़त्म होने लग जाता है तो कार्बन देने लग जाता है, नीचे की जो कढ़ाई वगैरह होती है या कुकर होता है काला पड़ जाता है, तो अब काला बिल्कुल भी नहीं पड़ेगा। तो इस तरह से खाना भी बन जाएगा और आपकी कढ़ाई है नीचे से गंदी भी नहीं होगी और आपको काफ़ी मेहनत भी नहीं करनी पड़ेगी इसे क्लीन करने के लिए। तो फ्रेंड्स ये देखिए थोड़ी थोड़ी लाल लपटें ज़रूर निकलेगी, लेकिन इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है, बाद में ये लाल लपटें ठीक हो जाएगी। और जब भी खाना बनाएंगे तो इस तरह से सब्ज़ी में जब बनाएंगे तो अब बिल्कुल भी आपकी जो कढ़ाई है नीचे से काली कार्बन वगैरह नहीं आएगा, काली नहीं पड़ेगी। तो ये देखिए अब गैस में मैंने खाना बना लिया है, सब्ज़ी में इसमें बना दी थी कढ़ाई में। अब इसे पानी से अच्छी तरह से हम स्क्रबर से इस तरह से साफ़ कर लेंगे। ज़्यादा मेहनत करने की भी बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि हमने इसके अंदर जो नमक और सोडा जो इसके अंदर डाला हुआ था उसके कारण इस कढ़ाई में बिल्कुल भी कार्बन जो कालापन होता है वो बिल्कुल भी नहीं आया है, बिल्कुल क्लीन ही है। हल्का सा ही मैंने स्क्रबर से रब किया है तो कितनी साफ़ क्लीन हो गई है, ज़्यादा रगड़ने की भी ज़रूरत नहीं पड़ी है। पानी से मैंने अच्छी तरह से इसको वॉश कर दिया है। आई होप आपको ये टिप पसंद आया होगा। तो नेक्स्ट टिप हमें ले लेने हैं इस तरह से थोड़े से प्याज। प्याज को मैंने लंबे लंबे कट कर दिए हैं, दो या तीन सेफ्टी पिन ले लें। तो जितने भी प्याज हैं आप इस तरह से सेफ्टी पिन के अंदर जितने भी प्याज आ सकते हैं इसके अंदर डाल दें। इससे हमें सेफ्टी पिन को अपने किचन में, रूम में जहाँ पर लगाना है, जहाँ पर आपके लगे कि छिपकलियाँ आती हैं, छिपकलियाँ जो होती हैं इसकी दुर्गंध होती है प्याज की, बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती। तो आप किचन में अगर छिपकलियाँ ज़्यादा आती हैं, रूम में अगर छिपकलियाँ ज़्यादा आती हैं तो आप इस तरह से प्याज लगा देंगे। या फिर छोटे बच्चे होते हैं, सोते हैं जहाँ पर, वहाँ पर भी क्या होता है छिपकलियाँ और आना का डर आती है, तो आप इस तरह से प्याज लगा देंगे तो उसकी दुर्गंध से छिपकलियाँ वगैरह बिल्कुल भी नहीं आएगी। और इसकी दुर्गंध से, प्याज की दुर्गंध से मच्छर मक्खियाँ भी हैं वो भी दूर हो जाएगी। तो फ्रेंड्स आई होप आपको मेरा ये वाला टिप भी काफ़ी पसंद आया होगा। तो इस तरह से सेफ्टी पिन आप तीन या चार या जितने भी ले सकते हैं। तो जिस जिस रूम में छिपकलियाँ या फिर कोई भी मक्खी मच्छर आते हैं तो आप इस तरह से इस प्याज को लगाकर और इन्हें भगा सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये थे मेरे कुछ ऐसे tips जो आपको पसंद आए होंगे। उम्मीद करती हूँ आपको मेरे ये सारे टिप पसंद आए होंगे। सबसे ज़्यादा आपको मेरा कौन सा टिप पसंद आया, कौन सा टिप पहले पता था, मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye and thanks for watching.